नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दोस्तों, Aam Aadmi Party just finish और arvind kejriwal, अब कभी-कभी मुझे लगता है कि वो बाहर आए या ना आए, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आई मीन उनको जमानत दे दी जाए और कोई उसमें हर्डल ना आए, वो बाहर आ भी जाएं तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। उनका जो राजनीतिक करियर था ऑलमोस्ट ख़त्म है। तो मैं इसी पे बात करूंगी दोस्तों, और मैं बात करूंगी कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमन्त सोरेन भी उनके परिवार के साथ मिलने आए। आ, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे फिर वही बात कहना चाहूँगी कि आप MBNNetwork से अपना स्नेह बनाए रखिए और लाइक एंड comment करते रहिए, क्योंकि आपके comment मेरे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो दिल्ली के सीएम arvind kejriwal की बात हो रही थी। arvind kejriwal की जमानत के बावजूद अभी भी उनकी रिहाई नहीं हुई है, और जब जब उनकी जमानत को लेकर के उसमें कोई हर्डल आई है तो तब तब उनकी बीमारी की खबरें आपने ज़रूर सुनी होंगी। ये कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी जब उनकी जमानत हो गई थी, उसके बाद उस पर रोक लग गई थी, तो वेरी नेक्स्ट डे उनका कीटोन की खबर आ गई थी कि उसका लेवल जो है वो बढ़ गया है। और अक्सर अक्सर जब कोई भी उनके लिए फेवरेबल आदेश कोर्ट से नहीं आता तो उनके जो हेल्थ बुलेटिन है वो आप ये अपडेट करना शुरू कर देते हैं। कभी उनका कीटोन बढ़ जाता है, कभी उनका शुगर लेवल डाउन हो जाता है, कभी उनका शुगर लेवल अप हो जाता है। अब सुना जा रहा है कि उनका sugar level all of sudden सोए सोए में डाउन हो गया। और arvind kejriwal का लगातार वजन घट रहा है, इस पर भी आम आदमी पार्टी बहुत चिंता जता रही है। उनके जो राज्यसभा के सांसद हैं sanjaysingh, उनका ये कहना है कि गिरफ्तारी के बाद से अब तक उनका साढ़े आठ किलो वजन घट गया है। अब आप दोस्तों आप बताइए, वो 21 मार्च को अरेस्ट होते हैं मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, सात महीने हो गए और सात महीने में उनका साढ़े आठ किलो वजन घटा है। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात है। शुगर के पेशेंट हैं और पुराने शुगर के पेशेंट हैं, खान पान को लेकर के और कई चीज़ें होती हैं, उनको लेकर के वज़न में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं। तो ये अब उसका इशू बना रहे हैं कि गिरफ्तारी के बाद से अब तक उनका साढ़े आठ किलो वज़न घट गया है, वज़न लगातार घट रहा है, ये किसी बीमारी का संकेत है। ऑब्वियसली अगर all of sudden within ten days अगर किसी का वज़न घटता है तो फिर वो बीमारी का संकेत हो सकता है। लेकिन छः महीने, साढ़े छः छः महीने के बाद अगर इन दिस पीरियड में उनका वज़न घटता है तो इट्स ओके, कोई ऐसी बीमारी की बात नहीं है। लेकिन अब इस बहाने ये थोड़ा सरकार को कोस रहे हैं, थोड़ा पीएम को कोस रहे हैं, थोड़ा amit shah को कोस रहे हैं। 21 मार्च को कह रहे हैं कि जब वो गिरफ्तार हुए थे तब उनका वजन 70 किलो था, अब ये घट करके इकसठ, साढ़े इकसठ किलो रह गया है। और इसी बीच पांच बार सोने के दौरान भी उनका शुगर लेवल जो है वो काफ़ी घटा है। तो सोने के दौरान जब शुगर लेवल गिरता है, ये एक सीरियस बात होती है। लेकिन उनके लिए बाकायदा एम्स का मेडिकल बोर्ड उनसे लगातार सलाह करता है। अब तो उनकी पत्नी भी उनके साथ उस सलाहकार समिति में शामिल रहती हैं, उनके सामने सब कुछ होता है, बातचीत, दवाइयों का देना लेना, खाने की आ, जो भी आ, उनका डाइट को कंट्रोल करना, क्योंकि खाना वो घर से ही खा रहे हैं। एक और बात है, खाना घर से खाने से मुझे ध्यान आया कि खाना तो वो केजरीवाल, सुनीता केजरीवाल के हाथ से ही खा रहे हैं, केवल और केवल उनका शरीर वहाँ है, आत्मा तो उनकी लोगों के बीच में है, जैसा कि सुनीता केजरीवाल कहती हैं। तो मैं I am not just joking, लेकिन खाना वो घर का खा रहे हैं, सब कुछ घर का खा रहे हैं, तो फिर फिर क्या बात है, फिर उनका वेट क्यों कम हो रहा है, फिर उनका हेल्थ क्यों डाउन जा रहा है? ये तो फिर सुनीता केजरीवाल पे सवाल आता है ना कि वो उन्हें क्या खाने के लिए दे रही हैं। अब मतलब ये सब बातें, ये कहानी sanjaysingh क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि उन्हें ये कहना है कि भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केजरीवाल को जेल में रखने के साथ साथ उनके स्वास्थ्य के साथ भी खिलवाड़ कर रहे हैं, साजिश रच रहे हैं। ये बात कहने के लिए इतनी लंबी कहानी वो हमेशा हर बार बनाते हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि इसी साजिश के तहत ed ने केजरीवाल की जमानत पर गैर कानूनी ढंग से स्टे लिया।
अब ये कानून भी पढ़ाएंगे जुडिशरी को, कह रहे हैं कि गैर कानूनी ढंग से स्टे लिया है, तो स्टे तो कोर्ट से ही लिया है ना, अपनी जेब से निकाल के तो दिया नहीं है, अपने घर से तो लेके आए नहीं है, किसी ने तो उनको दिया नहीं है, कोर्ट ने दिया है ना, कोर्ट ने जमानत भी दी है। जमानत मिलने के बाद इन्होंने एक बहुत बड़ा सा, मैं देखती हूँ अगर दिखा पाऊँ तो, आ, इन्होंने ये देखिए, ये इनको जब लास्ट डे इनको जमानत मिली थी तो आप हैंडल से ये इन्होंने फोटो पोस्ट किया था। इसका मतलब क्या हुआ कि सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होती है। लेकिन जरा सी कोई बात इधर उधर हो जाए तो सब कुछ गैर कानूनी हो गया, गैर कानूनी ढंग से इन्होंने स्टे ले लिया। अब ये कह रहे हैं कि झूठे केस में cbi ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया है और आप को शायद ये उम्मीद है कि supremecourt के फैसले के बाद cbi मामले में भी सीएम केजरीवाल को जल्द राहत मिलेगी, ब्ला ब्ला। अब एक और नया अपडेट है दोस्तों, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कांग्रेस संसदीय दल की प्रमुख sonia gandhi से तो मुलाकात की ही है, उनके घर गए हैं वो। देखिए इंडी ब्लॉक किस तरीके से खेल खेलना शुरू कर दिया है उन्होंने। हालांकि वो कह रहे हैं कि उनका विधानसभा के चुनावों से कोई लेना देना नहीं है, ये बस एक कटसी कॉल थी। लेकिन उसके बाद अच्छा, उनके साथ उनकी पत्नी कल्पना सोरेन आजकल हर जगह दिखाई दे रही हैं। पत्नी होने के नाते वो दिखें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो राजनीति के गुर भी सीख रही हैं। इसके बाद झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन अपनी पत्नी के साथ ही दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल और आप सांसद sanjaysingh से भी मुलाकात करते हैं। अब देखिए इनकी मुलाकात के मायने क्या हैं। इनके मायने जो भी हों, लेकिन जो बात मुझे समझ में आ रही है, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ जब सुनीता केजरीवाल से मिले तो उन्होंने उससे पहले मिल के आ रहे थे sonia gandhi से, ये उनकी पहली मुलाकात थी। दरअसल हेमंत सोरेन को आपको याद होगा ed ने जमीन घोटाले में 31 जनवरी को पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया था। यहाँ मैं रोक करके थोड़ा सा आपको बता दूं कि हेमंत सोरेन को 31 जनवरी को और arvind kejriwal को 21 मार्च को गिरफ्तार किया।
इसमें करीब जनवरी, फरवरी दो महीने का गैप है, समझ लीजिए दो से डेढ़ महीने, ढाई महीने का। और इसके बाद उन्होंने ed की हिरासत में रात साढ़े आठ बजे के करीब राजभवन में जाते हैं और इस्तीफ़ा देते हैं, उसके बाद जेल जाते हैं। उसके बाद वो काफ़ी दिन तक बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में रहे। बाद में झारखंड हाई कोर्ट से जमानत मिलने के बाद अभी रिसेंटली 28 जून को उन्हें जेल से रिहा किया गया। उसके बाद उन्होंने फिर से सीएम पद की शपथ ले ली। अब हमारा कानून ये कहता है ना कि अब आप आ गए हैं तो आप फिर से मुख्यमंत्री बन सकते हैं, आप शपथ लीजिए। उन्होंने वैसा ही किया। और आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि arvind kejriwal के साथ ऐसा नहीं हो सका। अब देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रही हूँ कि ये जो हेमन्त सोरेन है, arvind kejriwal को अपना गुरु मानते हैं। जिस समय arvind kejriwal तो जेल में नहीं गए थे, उनको सम्मन मिल रहे थे, उधर हेमन्त सोरेन को भी सम्मन मिल रहे थे। उन्होंने भी नौ सम्मन को इग्नोर किया, केजरीवाल ने भी नौ सम्मन को इग्नोर किया, लेकिन वो तो रिज़ाइन करके सीएमशिप से जेल चले गए। लेकिन उससे पहले क्या हुआ वो आप समझिए, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। जिस समय उनको नवा सम्मन दिया गया, नवा या if I am not wrong दसवां सम्मन दिया गया, तो उनके पीछे ed बिल्कुल पूरी तरह से लग गई। अब हेमन्त सोरेन आगे आगे और ed पीछे पीछे, और वो भागते भागते दिल्ली आ गए। बीएमडब्ल्यू से आते हैं वो, उसके बाद वो मुख्यमंत्री arvind kejriwal से मिलते हैं। arvind kejriwal ने उन्हें, उन्हें कोई कहानी पढ़ाई और इसके बाद वो करीब करीब इकतालीस घंटे तक वो गायब रहते हैं। इस बीच उनके खिलाफ पोस्टर भी छप गए। अब arvind kejriwal ने कहा कि अब आप निकल लो कोई छोटी गाड़ी लेकर के, अब आपका बचना मुश्किल है। अब आप देखिए कि उन्हें तो समझा दिया कि आप रिज़ाइन करके जेल जाइए, खुद आज तक रिज़ाइन नहीं दिया। तो ये यहाँ पर गुरु ने अपनी स्मार्टनेस दिखा दी। लेकिन आप देखिए कि चेला तो फिर से सीएम बन गया। अब एक और बात है, इन दिनों आपको पता है ना कि हेमन्त सोरेन केजरीवाल के चेले हैं, शिष्य हैं। जब सोरेन ed से बच रहे थे तो काफ़ी सारी मदद भी की। सबसे बड़ी बात यह है कि वो उस दौरान, हालांकि देखिए इसका कोई पुख्ता प्रमाण नहीं है, लेकिन हेमन्त सोरेन दिल्ली के सीएम हाउस में रुके।
वहीं से फिर वो फरार हुए, वहीं से फिर वो दोबारा से रांची जाते हैं और वहाँ पर जाकर के सरेंडर करते हैं। अब जब भी केस में कोर्ट में ये बात होती है कि इनको ज़मानत दे दी जाए, तो उनके जो बहुत बड़े वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी, वो हमेशा ये कहते हैं कि आप arvind kejriwal को ज़मानत दे दीजिए, ये आदतन अपराधी नहीं है। अब आप दोस्तों ये बताइए कि ये एक ऐसे व्यक्ति को इन्होंने अपने सीएम हाउस में पनाह दी जिसको ed ढूंढ रही है, तो ये क्या अपराध नहीं है? वन थिंग। सेकंड थिंग, इन्हीं के सीएम हाउस में स्वाति मालीवाल के साथ मारपिटाई होती है, ये क्या अपराध नहीं है? मतलब अपराध क्या उसी को कहेंगे कि आप किसी का मर्डर कर दीजिए तो तभी कोई अपराध होगा? ये भी तो अपराध है ना, आप किसी ऐसे व्यक्ति को शेल्टर कर रहे हैं जिसको ed ढूंढ रही है, सबको पता है, पोस्टर छप गए हैं, उसके बावजूद आपने सीएम हाउस में उसको रखा, ये अपराध नहीं है? आपने स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट करवा दी अपने ही पीए से, अपने ही सीएम हाउस में, ये अपराध नहीं है? तो ये सब बातें arvind kejriwal और उनकी लीगल टीम जो है वो समझ नहीं रहे हैं। और जब हेमन्त सोरेन को उन्होंने अपने पास रखा हुआ था तो बाकायदा उन्हें पूरा पाठ पढ़ा दिया। अब ये बात और है कि आज arvind kejriwal जो हैं जमानत के लिए मारे मारे घूम रहे हैं, उन्हें जमानत मिल के भी नहीं मिली है, और हेमन्त सोरेन को जमानत मिल गई, सीएम की शपथ भी ले चुके हैं, सीएम है, एज ए सीएम आज sonia gandhi से भी मिल कर के गए हैं और सुनीता केजरीवाल से भी मिल के गए हैं। तो this is the basic you know difference चेले में और गुरु में। तो आपसे जानना चाहती हूँ कि ये arvind kejriwal को लेकर के जब भी इनकी जमानत पे कोई रुकावट आती है तभी इनका जो हेल्थ बुलेट है ना क्यों एक्टिवेट हो जाता है? क्यों इनके पार्टी के जो लोग हैं, आप ये जो हैं, इनके हेल्थ को लेकर के बताना शुरू कर देते हैं कि अब उनका कीटोन बढ़ गया है, अब उनका शुगर का लेवल डाउन हो गया है। ये सब क्या माजरा है? ये क्या मतलब कोर्ट को बेवकूफ़ बना रहे हैं या कि ये सरकार पे प्रेशर बना रहे हैं? देखिए, जो कुछ करना है वो तो कोर्ट ने करना है। खुद ही कह रहे हैं सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होती है, तो फिर इंतज़ार करें, इंतज़ार ही तो करना चाहिए, लेकिन सब्र नहीं है, पता नहीं क्या जल्दबाजी मची हुई है। अब ed के केस में तो जमानत मिल गई है, अंतरिम जमानत, लेकिन अब cbi छोड़े तब तो रिहा होंगे तिहाड़ से? सबसे बड़ी बात ये है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एंड आपके comment मुझे ज़रूर आप कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा इस वीडियो को। तो अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।